दोस्तों स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल में आज की इस वीडियो में हम Post Office की वह जांदर स्कीम के बारे में जानेंगे जिसमें आप प्रते दिन 190 रुपे रखकर 10 लाग रुपे तक कर रिटरन पा सकते हैं जी हाँ दोस्तों यह Post Office की स्कीम है जो की गौर्मेंट के दोरह चलाई जाती है यह स्कीम में आपका पैसा 100% safe and square है यह स्कीम का नाम recurring deposit स्कीम है जिसे RD स्कीम भी कहते हैं इस स्कीम के बारे में बहुत ही कम लोगों को पता होता है जिसे की वह स्कीम का लाब नहीं उठा सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको स्कीम के लिए पूरी जान करी दूँगा तो इस वीडियो का आप अन तक देखते रहें ताकि आप इस योजना का भी लाब उठा सकें इस स्कीम के डिटल्स के बारे में जान लेते हैं minimum और maximum amount के बारे में minimum आप 10 रुपे तक जमा कर सकते हैं और maximum इसकी कोई भी सिमा नहीं है जो कि बहुत ही अच्छा है और इस account में आपको monthly deposit करना रहता है फिर इसके बाद बात करेंगे ये आप कहां खोल सकते हैं आप किसी भी post office में खोल सकते हैं या कोई भी bank में खोल सकते हैं यह आप अपने single account खोल सकते हैं या फिर अपने बच्चों के नाम पे भी खोल सकते हैं साथ ही आप इसमें joint account की भी facility है तो जो की बहुत ही बढ़िया है इसमें कोई भी restriction नहीं आप किसी भी प्रकार से चाहें उ आप वहाँ पे भी इस account को transfer कर रहा सकते हैं साथ ही इसमें nomination की facility भी उपलब्ध है अगर single account अपने खोला है तो आप nomini भी डाल सकते हैं यह account पांस साल का होता है जो कि और पांस साल के लिए हम extend कर सकते हैं तो आपको interest का अलाब 10 वरस तक तक fix मिलेगा साथ ही यह account premature closure तीन साल के बाद ही आप इसे close करवा सकते हैं जिसमें के आपको savings का interest मिलता है इस account में आप बात करते हैं loan की facility के बारे में जो की एक साल के बाद उपलब्ध है और आप एक साल के बाद इसमें 50% तक withdraw कर सकते हैं जितना भी आपने जमा किया होगा और यह 5 सल से 10 सल में एक ही बार आप loan उठा सकते हैं साथ ही इस account में जो भी आप ध्यानदा से जमा करते हैं वो under section ATC के तहक नहीं आता है और इसका जो भी interest होता है वो taxable होता है तो इसमें आपको यह भी ध्यान निवेश करते से में रखना होगा साथ में बात कर लेते हैं अभी इसके interest rate के बारे में जो की 7.2% per annum है जो कि हर 3 मेला में component होता है दोस्तों इस scheme में आप प्रतेक मास्ट से बहुत ही छोटा amount deposit करके अपने सपनेों को साकार कर सकते हैं अपने बच्चों के भविश्य के लिए उनकी education उनके marriage purpose या फिर आप अपनी retirement planning भी कर सकते हैं चलिए एक example किसे देख लेते हैं कि हमें 10 देख सकते हैं कि हर मेने आमनों को कितना amount ही जमा करना पड़ता है बहुत ही minimum amount है दोस्तों अगर आप इस channel पर नए है तो मैंने इस channel को subscribe किजे लाइक किजे अगर कोई भी question है तो नीचे comment किजे मैं आपका जवाब जरूर दूँगा धन्यवाद